अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel Shabin kitchen. आज की जो हमारी recipe है, ये है बहुत ही ज़बरदस्त सा spicy सा momos की recipe. उसके साथ एक तीखी सी चटनी बनाएँगे तो ये इवनिंग स्नैक्स के लिए बहुत आइडियल है। आपको ज़रूर पसंद आएगा और recipe अच्छी लगी तो आप थम्सअप ज़रूर कीजिएगा और उसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही क्विक सी recipe है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी recipe. फ़र्स्ट स्टेप जो हमारा है वो हम आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है one cup flour, white flour, मैदा। उसके अंदर हम डालेंगे half teaspoon salt, one tablespoon हम डाल देंगे ऑयल और इसके साथ ऑयल और आटे को अच्छे से थोड़ा सा बाइंड कर लेंगे और उसके बाद एज़ रिक्वायर्ड हम वाटर डालेंगे। जितना नॉर्मल आटा गूंदने के लिए लगता है पानी, उतना पानी डाल के हम अच्छा सा एक सॉफ्ट सा डो बना लेंगे। क्योंकि मैदे की जो क्वालिटी होती है ना, वो थोड़ी हार्ड होती है, तो इसलिए मैदे को थोड़ा अच्छा सा नीड करना है क्योंकि ये स्टीम में कुक होगा, इसलिए आटा आपने बहुत सॉफ्ट सा गूंदना है। थोड़ा सा फ्लैट सरफेस पर डाल के इसे मैं एक दो बार एक दो मिनट इस तरह से नीड कर लूँगी और इसे एक हम थर्टी मिनट्स के लिए एक रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये थोड़ा सा सॉफ्ट होता है, रेस्ट होता है, हम इसके बाद सेकंड स्टेप पे आते हैं। इसकी चटनी spicy बनाएंगे हम, तो उसके लिए हमें चाहिए होगा पानी। हम एक पैन के अंदर डाल देंगे। उसके अंदर मैंने लिया है दो टमाटो स्लाइस करके लिए हैं और जो होल रेड चिलीज़ है ना, वो आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए। मैंने छः सात ली है। उसके बाद इसे ढक कर एक पाँच दस मिनट कुक करेंगे। तो थोड़े से जब छिलका इसका नरम हो जाएगा ना, तो इसका निकाल देंगे, क्योंकि छिलका जो होता है ना चटनी में अच्छा नहीं लगता है, वो निकाल देंगे। फिर उसके बाद क्या करेंगे, इसे थोड़ा और जब तक नरम होने तक रखेंगे। उसके बाद इसका फ्लेम बंद कर देंगे, ठंडा होने के लिए रखेंगे। उसके बाद इसको ग्राइंड कर देंगे। जब ये ठंडा हो जाए कंप्लीट, तभी आपने ग्राइंड करना है। तो बस इसे ग्राइंड कर लेंगे, फाइन सा इसका पेस्ट बना लेंगे और उसके बाद इसे साइड पे रखेंगे। अब इसके बाद इसके बघार की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर एक पैन के अंदर मैंने लिया है वन टेबल स्पून ऑयल, उसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून गार्लिक चॉप किया हुआ, वन टीस्पून जिंजर डालेंगे, थोड़ा सा सौटे कर लेंगे। इसके बाद ये जो हमने ग्राइंड किया था टमाटो और चिली, उसका पेस्ट डाल देंगे। सॉल्ट डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से, वन टीस्पून विनेगर डालेंगे, वन टीस्पून सोया सॉस डालेंगे, हाफ टी स्पून से भी कम वन फोर टी स्पून मैंने शुगर डाली इसका लेवल मेंटेन करने के लिए। अब इसे एक दो मिनट इस तरह से सौते करेंगे और बस हमारी जो चटनी है ना थोड़ी सी थिक हो जाएगी। फ्लेम बंद कर देंगे और इसे साइड पे रख देंगे। हमारी चटनी कंप्लीट हो गई है। अब इसका फाइनल स्टेप है इसकी स्टफिंग का, momos की। तो यहाँ पर मैंने चिकन ली है वन कप, इसे वॉश करके अच्छे से इसका पानी पूरा ड्राई आउट कर लिया था। अब इसके अंदर हम डालेंगे चॉप की हुई प्याज। मैंने एक छोटी सी प्याज को चॉप कर लिया था, वो डाल देंगे। उसके साथ हम डालेंगे यहाँ पर गार्लिक चॉप किया हुआ one tablespoon. Fresh garlic आप लीजिएगा, रखा हुआ गार्लिक बिल्कुल मत लीजिएगा, उसमें थोड़ी सी स्मेल आती है। फिर उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे ग्रीन चिलीज़। मैंने दो तीन चिलीज़ को बारीक चॉप कर लिया था। कैबेज लिया है मैंने हाफ कप, वो डाल देंगे।
विनेगर है वन टीस्पून, सोया सॉस है वन टीस्पून और उसके बाद यहाँ पर ब्लैक पेपर डालेंगे हाफ़ टी स्पून। अगर आप चटनी डालना चाहते हैं ना, इसके अंदर जो हमने बनाई है वो भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। सॉल्ट डाल देंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे और इसे मिक्स कर देंगे। ये हमारा जो फिलिंग का स्टफिंग है ना, वो रेडी हो गई है। इसे साइड पे रख देंगे। अब जो आटा हमने गूंद के रखा था वो अच्छे से सॉफ्ट हो गया। मैं एक बार और से फ्लैट पे थोड़ा सा इसे नीट कर रही हूँ। फिर इसकी एक बड़ी सी हमने रोटी बनानी है। आप चाहे तो छोटी छोटी सी पेड़े भी बना के इसकी छोटी रोटी बना सकते हैं, लेकिन मैं एक बड़ी रोटी बनाकर इसको हम लीड से शेप दे देंगे। तो यहाँ पर एक लीड है मेरे पास, तो उससे मैं इस तरह से सर्कल का शेप दे दूँगी ताकि सब एक ही इक्वल साइज़ में बने। हाथ से बनाने में वो बात नहीं आती है। तो बस इसको हम निकालेंगे। अगर इसके जो एजेस है ना, वो मेक श्योर आपने पतले करने हैं, ज़्यादा मोटे होंगे तो फोल्डिंग में प्रॉब्लम होगा। फिर वो स्टफिंग उठाकर हम इसके ऊपर रखेंगे। अब यहाँ पर आपने अच्छे से फोल्ड करना है, जिस तरह से फ्लेयर्स लेते हैं ना, उस तरह से इसे फोल्ड करते हुए जाना है। बस हल्के हल्के हाथों से आपने करना है, थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसे फोल्ड करते हुए जाएँगे। तो ये सर्कल है तो हाफ हमने फोल्ड करना है और हाफ को हमने इसी तरह छोड़ देना है ताकि इसे हम पैक कर सके। बस ये हाफ मैंने फोल्ड कर दिया है, अब हाफ को मैं पैक कर दूंगी। तो ये हमारा एक शेप रेडी हो गया। मुझे एक ही शेप बनाने आता है, लीफ वाला, बाकी और दूसरे शेप मुझे बिल्कुल भी नहीं आते, तो ये मुझे थोड़ा इजी भी लगता है। तो यहाँ बस इसे बस फोल्ड करते जाना है और थोड़ा सा डिफ़िकल्ट तो है लेकिन नामुमकिन नहीं है, आप कर सकते हैं बहुत आसानी से। और बस इस तरह से थोड़ा सा ध्यान दे के आपने करना है। एक हाफ पोर्शन आपने फोल्ड करना है, हाफ पोर्शन को आपने इस तरह से पैक कर देना है। बस इस तरह का शेप आ गया। इस तरह के सारे मैं बनाकर रेडी कर लूँगी। और एक तरफ मैंने स्टीमर भी रख दिया है, एक पैन के अंदर पानी गर्म करने रख दिया था पाँच मिनट पहले ही। उसके ऊपर मैंने बटर पेपर लाइन किया, थोड़ा सा ऑयल से ग्रीस कर लेंगे और सारे जो momos हैं ना वो हम रख देंगे। अब इसे स्टीम पर हमने मीडियम फ्लेम पे ट्वेंटी मिनट्स के लिए या ट्वेंटी फाइव मिनट्स के लिए हमने कुक करना है। लिड लगा देंगे और उसे छोड़ देंगे। तो बस ये जो हमारे momos हैं ना वो बन जाएंगे ट्वेंटी मिनट्स में ही। तो यहाँ पर जो हमारा टाइम कंप्लीट हो गया है, खुशबू बहुत अच्छी आ रही स्टीम होने की। बस इसे निकाल देंगे, सर्व कर लेंगे और इसे हरा धनिया से मैंने थोड़ा सा गार्निश कर दिया है और spicy चटनी के साथ आप इसे इवनिंग स्नैक्स में इंजॉय कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इजी सी recipe है, आप ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा। आप फ्राई भी कर सकते हैं इसे अगर आपको पसंद नहीं है स्टीम तो। तो होप आपको पसंद आई होगी, तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। टिल then, अल्लाह हाफिज़।